Maximum dimensions का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। मैक्सिमम का मतलब होता है अधिकतम या अधिक से अधिक, यानी कि किसी चीज़ की ज़्यादा से ज़्यादा जो लिमिट होती है या जो रिकॉर्ड की गई यूनिट होती है उसको मैक्सिमम कहते हैं। और डायमेंशंस का मतलब होता है आयाम। आयाम का मतलब होता है कि किसी चीज़ की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई जो होती है उसको उसका डायमेंशंस कहते हैं। तो Maximum dimensions का मतलब है कि किसी भी चीज़ की ज़्यादा से ज़्यादा लंबाई, चौड़ाई या ऊंचाई कितनी होनी चाहिए, ये आपको उस चीज़ की Maximum dimensions के बारे में बताता है। यानी कि मान लीजिए आपको कहीं गाड़ी लगानी है पार्किंग पर, और पार्किंग का जो Maximum dimensions है वो मान लीजिए नौ फुट ऊंची गाड़ी का है, लेकिन आपकी गाड़ी दस फुट ऊंची है तो वो वहाँ पर आप लगा नहीं पाएंगे। तो Maximum dimensions जो है वहाँ पर गाड़ी लगाने के लिए आपका नौ फीट होना चाहिए। तो इस तरीके से Maximum dimensions का मतलब होता है किसी भी चीज़ की ज़्यादा से ज़्यादा लंबाई, चौड़ाई या ऊंचाई इत्यादि। यानी कि maximum dimensions refers to the largest measurement or extent of an object, space or entity in a specific direction. This term is commonly used in various fields to describe the size, length, height, width or depth of an object, usually in relation to limitations, specifications or design considerations. यानी कि जो बातें मैंने आपको पहले बताई वो सारी अब यहाँ पर इंग्लिश में बताई गई हैं, और इसके लिए कुछ एग्जाम्पल सेंटेंस आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं जो आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।